इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Cilamet XL 10/50 Tablet ER एक दवा है जिसका इस्तेमाल हाइपरटेंशन यानी कि हाई ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए किया जाता है। यह दो दवाओं का एक संयोजन है जो एक भी दवा के प्रभावी नहीं होने पर रक्तचाप को प्रभावी ढंग से नियंत्रित करता है। रक्तचाप को कम करके यह भविष्य में दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है। आप भोजन के साथ दिन में किसी भी समय Cilamet XL 10/50 Tablet ER ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे रोजाना एक ही समय पर लें। जब तक आपके डॉक्टर ने सलाह दी हो तब तक इसे लेते रहें। यदि आप अच्छा महसूस करते हैं तब भी इस दवा को अपने आप बंद न करें, क्योंकि उच्च रक्तचाप के अक्सर कोई लक्षण नहीं होते हैं। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रहना, अपना वजन कम करना और स्वस्थ आहार खाने से भी आपके रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद मिलेगी। इस दवा को लेते समय अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। इससे सिरदर्द, टखने में सूजन, धीमी गति से हृदय गति और मतली जैसे दुष्प्रभाव हो सकते हैं। इससे चक्कर भी आ सकते हैं, इसलिए जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। सूजन को कम करने के लिए बैठकर अपने पैरों को ऊपर उठाएं। उपचार के दौरान आपसे रक्तचाप, गुर्दा कार्य, रक्त शर्करा स्तर और इलेक्ट्रोलाइट स्तर की नियमित निगरानी के लिए कहा जा सकता है। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवर या किडनी की कोई समस्या है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना होगा कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं, विशेष रूप से वे जो उच्च रक्तचाप या हृदय की स्थिति का इलाज करने के लिए उपयोग की जाती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।